आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और गृह मंत्री अमित शाह ने आज झारखंड के रांची में विधानसभा चुनाव के लिए पार्टी का घोषणा पत्र, संकल्प पत्र जारी किया। इस अवसर पर अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि राज्य में यदि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने तो वहाँ समान नागरिक संहिता लागू की जाएगी, लेकिन जनजातियों इस जनजातियाँ इसके दायरे में नहीं आएँगी। उन्होंने कहा कि संथाल परगना क्षेत्र से बांग्लादेशियों की घुसपैठ रोकने के लिए नियम बनाए जाएँगे, क्योंकि इससे राज्य की जनसांख्यिकी में बदलाव हुआ है। श्री शाह ने कहा कि राज्य में प्रत्येक महिला को गोगो दीदी योजना के अंतर्गत हर महीने में दो हज़ार एक सौ रुपये दिए जाएँगे।
माताओं बहनों के लिए गोगो दीदी योजना के माध्यम से हर महीने की 11 तारीख को आपके बैंक अकाउंट में इक्कीस सौ रुपया भारतीय जनता पार्टी की सरकार। दीपावली और रक्षाबंधन में एक एक गैस का सिलेंडर फ्री देंगे और पांच सौ रुपये की उच्चतम कीमत पर गैस का सिलेंडर बहनों को दिया जाएगा, किसी को ज्यादा पैसा देंगे। पांच वर्ष के भीतर झारखंड के युवाओं के लिए पांच लाख रोजगारों का हम सृजन करेंगे।
इस बीच भाजपा के घोषणा पत्र पर झारखंड मुक्ति मोर्चा की राज्यसभा सांसद और रांची से पार्टी प्रत्याशी महुआ मांझी ने कहा कि इस घोषणा पत्र पर कोई भरोसा इसलिए नहीं करेगा क्योंकि झारखंड जब से बना है तब से लेकर आज तक सत्रह अठारह साल तक यहाँ भाजपा की सरकार रही। इसके बावजूद न झारखंड का विकास हुआ, न ही रांची का विकास हुआ। केंद्रीय सूचना प्रसारण रेलवे और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने आज केरल के कोच्चि में रेलवे से संबंधित बुनियादी ढांचा, अमृत भारत एक्सप्रेस और स्टेशन विकास परियोजनाओं के निरीक्षण के लिए विशेष रेलगाड़ी से अलुवा से कोझिकोड तक की यात्रा की। श्री वैष्णव आज कोझिकोड में दैनिक पत्र जन्मभूमि के स्वर्ण जयंती समारोह के तहत आयोजित ज्ञान उत्सव का भी शुभारंभ करेंगे। आज भाईदूज का त्यौहार देश और प्रदेश में पारंपरिक उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI और मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भाई दूज के अवसर पर देशवासियों को शुभकामनाएँ दी हैं। एक सोशल मीडिया पोस्ट में प्रधानमंत्री ने आशा व्यक्त की कि ये शुभ त्यौहार भाइयों और बहनों के बीच स्नेह को गहरा करेगा। वहीं मुख्यमंत्री ने अपने संदेश में लिखा कि भाई बहन के मधुर संबंधों को प्रगाढ़ करने वाले पावन पर्व भाई दूज की सभी को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएँ। प्रदेश के वन और पर्यावरण राज्य मंत्री दिलीप अहिरवार ने आज उमरिया ज़िले के चंदिया पहुंचकर हाथी के हमले में मृत व्यक्तियों के परिजनों से मुलाकात की और उन्हें आठ लाख रुपए की स्वीकृति पत्र सौंपा। उन्होंने कहा कि इस दुख की घड़ी में सरकार उनके साथ खड़ी है।
प्रदेश में धीरे धीरे तापमान गिरने से अब ठंड का एहसास होने लगा है। वहीं नर्मदापुरम में ठंड ज़ोर पकड़ने लगी है। कल रात का न्यूनतम पारा सत्रह डिग्री के करीब आ गया। हालाँकि दिन का तापमान तीस डिग्री के पास अभी बना हुआ है। हिल स्टेशन पचमढ़ी में पारा दिन ब दिन नीचे जा रहा है। यहाँ चार दिन पहले पारा सोलह डिग्री के करीब पहुँचा था, लेकिन अभी यहाँ लगातार दो दिन से बारह से तेरह डिग्री सेल्सियस के बीच बना हुआ है, जो प्रदेश में सबसे कम है। भारत और न्यूजीलैंड के बीच आज मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेले गए तीसरे और अंतिम क्रिकेट टेस्ट मैच में न्यूजीलैंड ने भारत को 25 रनों से हराकर तीन शून्य से सीरीज़ अपने नाम कर ली है। आज भारत के सामने एक रनों का लक्ष्य था, लेकिन पूरी टीम 121 रनों पर सिमट गई। ऋषभ पंत ने चौसठ रन बनाए, वहीं न्यूजीलैंड के एजाज पटेल ने छह विकेट लिए। भारत करीब 24 साल बाद अपने घर में सभी टेस्ट मैच हारा है। एजाज पटेल को प्लेयर ऑफ़ द मैच और Will young को प्लेयर ऑफ़ द सीरीज़ का अवार्ड दिया गया। जबलपुर ज़िले में समर्थन मूल्य पर खरीफ फ़सल बेचने के लिए अभी तक छप्पन हज़ार से अधिक किसानों ने पंजीयन करवाया है। दो दिसंबर से शुरू होने वाली खरीदी में ज़िले की मझौली तहसील सबसे आगे, जहाँ अभी तक चौदह हज़ार से अधिक किसानों ने पंजीयन करवाया है। इस समाचार बुलेटिन में आज बस इतना ही। नमस्कार।